Khatta meetha चटपटा टेस्टी नाम सुनते ही आ जाए मुंह में पानी। गुड़म्मे की ये रेसिपी aaj mai aaplogo ke sath share करने वाली हूँ, जिसको मैं बनाने वाली हूँ अपने स्टाइल में। तो फिर चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैंने ले लिए हैं यहाँ पर डेढ़ किलो कच्चे aam, जिसमें कुछ aam थोड़े पक भी गए हैं। इसको मैंने छिलकर धो लिया है और फिर इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे चाकू से। इसको मैं थोड़ा छोटा-छोटा काट रही हूँ ताकि ये एकदम अच्छी तरह घुल जाए और इसका टेस्ट जो है और भी ज़्यादा टेस्टी बने। गुठलियाँ मैं इसमें से निकाल दे रही हूँ। वैसे ये वाली जो गुड़म्मे की रेसिपी है ना, इस तरह से मेरी अम्मी और मेरी नानी बनाया करती थी, तो वही वाली रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम कर लेंगे इसकी कटिंग, क्योंकि इसका नाम है Guramma, तो ऑब्वियसली इसको गुड़ के साथ मिलाकर बनाएंगे। और अगर आप चाहें तो इसको चीनी के साथ भी मिलाकर बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने छोटे-छोटे पीसेस में सारे aam को काट कर तैयार कर लिया है और इसको रखते हैं साइड में। फिर मैंने ले लिया है गुड़। गुड़ मैंने लिया है 400 ग्राम, लेकिन मैंने इसमें टोटल गुड़ मिलाया है 650 ग्राम। वैसे आपको जितना मीठा पसंद है और जितना खट्टा रखना है Guramma, उस हिसाब से गुड़ ले सकते हैं। और अगर आप गुड़ से इसको नहीं बनाना चाहें तो इसकी जगह चीनी ले सकते हैं। गुड़ को भी मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ले रही हूँ चाकू से, ताकि ये ना जल्दी से मेल्ट हो जाए। वैसे जब घर में सब्ज़ी ना बने और जो लोग मीठे के शौकीन हैं तो उनके लिए ये बेस्ट है। Guramma बना लो और इसके साथ रोटी बनाकर खाओ, मज़े आ जाने हैं। मैं तो इसको दाल चावल के साथ भी और खिचड़ी के साथ भी इसको खा लेती हूँ बड़े मज़े से। आपको Guramma कैसे खाने में मज़ा आता है कमेंट में ज़रूर बताना। अभी मैंने ले लिया है सरसों तेल और इसमें डाल दिया है Panch Phoron, यानी मेथी दाना में जो मिक्स होता है ना। और फिर मैंने इसमें डाल दिया है Dry Red Chilli. इसको थोड़ी देर क्रैकल होने देंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कटी हुई aam. मैं इसमें गुठलियाँ भी डाल रही हूँ क्योंकि इसमें थोड़े थोड़े aam लगे हुए हैं। वैसे Guramma पकने के बाद ना आप इसकी गुठलियाँ भी चाट चाट कर खाओगे। Aam को थोड़ी देर चम्मच से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे तेल के साथ और इसमें जो Panch Phoron और Dry Red Chilli है सबके साथ। उसके बाद मैं इसको ढक दे रही हूँ। 10 से 12 मिनट तक इसको पकने देंगे। उसके बाद इसको फिर से एक बार चला कर चेक कर लेंगे। और हाँ, लो फ्लेम पर इसको पकने दीजिएगा ताकि ये तले से चिपके ना। <laughs> वैसे तो ये नॉन स्टिक में बन रहा है इसलिए चिपकने के कम चांसेस हैं। और अब इसमें मिला देंगे गुड़, जिसको मैंने बारीक कर लिया था उसको इसमें मिला देंगे, क्योंकि मैंने aam को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है और पकने के बाद ये ना घुल जाएंगे और घुलने के बाद इतना टेस्टी लगेगा ना खाने में कि मैं आपको बता नहीं सकती। वैसे मैंने कुछ लोगों को देखा है कि Guramma बनाते हैं तो aam के पीसेस ना मोटे-मोटे रखते हैं। अब सबकी अपनी-अपनी मर्ज़ी है। तो जो लोग मोटे-मोटे पीसेस रखते हैं ना Guramma में, तो गुड़ की चाशनी ना उसमें अच्छी तरह पी नहीं पाती है, फिर Guramma उतना अच्छा नहीं बन पाता है। तो अब ना मैं इसको ढक दे रही हूँ। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद मैं इसको ढक दे रही हूँ और इसको थोड़ी देर अच्छी तरह मेल्ट होने देंगे। लिड में होल था तो फिर मैंने उसमें कागज़ लगा दिया है।
ताकि जो भाप बने ना वो बाहर नहीं आए और हमारा Guramma बहुत ही अच्छी तरह एकदम पक जाए। वैसे मैंने इसमें साढ़े छः सौ ग्राम गुड़ मिलाया, आपकी जितनी मर्ज़ी हो, जितना मीठा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से मिला लीजिएगा। वैसे ये इतनी टेस्टी बनी है ना Guramma कि मैं आपको बता नहीं सकती। आप इस तरह से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। Guramma में aam के पीसेस ना छोटी छोटी रखिएगा, इससे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी खाने में। वैसे aam के सीज़न में ये सारी चीज़ें स्पेशली हर घर में बनती है तो सबको आते हैं बनाने, लेकिन मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर की हूँ और जैसा हमारे घर में बनता है वैसा मैं आप लोगों को बताने की कोशिश की हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और SUBSCRIBE ज़रूर से करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, खाएं पिए और खुश रहें।